जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं India post office GDS भर्ती 2024 के रिजल्ट डेट के बारे में। यानी कि दोस्तों इसका फर्स्ट जो मेरिट लिस्ट है वो कब तक आपका जारी किया जाएगा, इसके बारे में आज की इस वीडियो में जानेंगे। आप में से काफ़ी छात्र इंडिया पोस्ट ऑफिस GDS का फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं और देखिए दोस्तों अभी तक आपने फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द फॉर्म अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि इसका लास्ट डेट जो है 5 अगस्त 2024 रखा गया है। यानी कि आपके पास मात्र 5 से 6 दिन समय बचा हुआ है, तो जल्द से जल्द इसका फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे जानते हैं कि इसका रिजल्ट कब आएगा, यानी कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट इसका कब जारी किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों इस बार जो आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट आएगा उसमें कट ऑफ परसेंटेज क्या रहेगा, इसके बारे में भी जानेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे रिजल्ट डेट की बात करें तो जैसे कि आप सभी को पता है कि 5 अगस्त को जो है इसकी फॉर्म अप्लाई का लास्ट डेट है। और वहीं दोस्तों इसकी रिजल्ट की बात करें कि रिजल्ट इसका कब तक जारी होगा, तो देखिए दोस्तों रिजल्ट इसका जो है आपका 20 अगस्त तक जारी कर दिया जाएगा। देखिए दोस्तों 20 अगस्त तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि इसका रिजल्ट 15 दिन के अंदर जो है आपका रिलीज हो जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं प्रीवियस ईयर का जो भर्ती था 2023 का, इस भर्ती में देखेंगे आपका फॉर्म 3 अगस्त को शुरू हुआ था, 23 अगस्त इसका लास्ट डेट था और यहाँ पे 24-26 अगस्त इसमें एप्लीकेशन एडिट का ऑप्शन था और 6 सितंबर को जो है फर्स्ट मेरिट लिस्ट आपका जारी कर दिया गया था। यानी कि 23 अगस्त इसका लास्ट डेट था और रिजल्ट जो है 6 सितंबर को आ गया था। यानी कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि रिजल्ट आपका 15 डे के अंदर जो है आपका जारी कर दिए गए थे। तो इसी आधार पर आप सभी को बता रहे हैं कि इस बार रिजल्ट जो है, जैसे कि इस बार 5 अगस्त तक फॉर्म आपका चलेगा तो 20 अगस्त तक जो है हर हाल में आपका रिजल्ट आ जाएगा। इसके पहले 2022 के भर्ती में भी आपका रिजल्ट 15 दिन के अंदर आ गया था। तो बिल्कुल दोस्तों रिजल्ट के लिए आप सभी तैयार रहिएगा 20 अगस्त तक। और सबसे पहले आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट आता है, उसके पंद्रह उसके 20 दिन बाद आपका सेकेंड, उसके बाद थर्ड, यानी कि 20-20 25 दिन के अंतराल पर आपका 5 मेरिट लिस्ट आपका जारी किए जाते हैं। तो अभी दोस्तों फर्स्ट मेरिट लिस्ट आपका आएगा, फर्स्ट मेरिट लिस्ट 20 अगस्त तक आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों उसके 20 से 25 दिन बाद सेकेंड मेरिट लिस्ट आएगा, उसके बाद थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, इस तरह से 5 से 6 मेरिट लिस्ट आपका जारी किए जाते हैं। तो रिजल्ट डेट आपको पता चल गया कि 20 अगस्त तक दोस्तों आपका रिजल्ट आ जाएगा और आपका जो है डायरेक्ट मेरिट इसमें बनने वाला है टेंथ के परसेंटेज के आधार पर, आप सभी को इसके बारे में पता है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि कट ऑफ परसेंटेज क्या रहेगा। लेकिन दोस्तों सबसे पहले आप सभी को बता दें, अगर आप सभी इंडिया पोस्ट ऑफिस GDS, देखिए दोस्तों इंडिया पोस्ट ऑफिस GDS की तैयारी कर रहे हैं आप सभी को पता होगा इंडिया पोस्ट ऑफिस के अंतर्गत आप सभी के लिए जो है MTS का हो गया, इसके अलावा दोस्तों पोस्टमैन हो गया और मेल गार्ड के लिए भी भर्ती आता है। और दोस्तों ये आपका अपकमिंग भर्ती है जो कि आपका जारी होने वाला है। अगर इस भर्ती में आप जाना चाहते हैं तो आपको एग्जाम देना पड़ता है। और दोस्तों इसकी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट बुक होने वाला है चक्षु पब्लिकेशन का। यह एक कंप्लीट गाइड है जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट देखने को मिल जाएंगे जो MTS, पोस्टमैन और मेल गार्ड के एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि पोस्टल ऑपरेशन रिलेटेड प्रश्न हो गया, जितने भी आपका सब्जेक्ट से प्रश्न आते हैं, पोस्ट ऑफिस गाइड हो गया, पोस्टल ऑपरेशन हो गया, सभी से जो है आपको इसमें प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा जीके जीएस के भी प्रश्न इसमें आपको देखने को मिलेंगे। तो MTS, पोस्टमैन और मेल गार्ड की तैयारी आप इस बुक के माध्यम से कंप्लीट कर सकते हैं। इसके परचेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को आप सभी ले सकते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि कट ऑफ परसेंटेज क्या रहेगा। तो देखिए दोस्तों जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट आता है ना, इसमें आपका कट ऑफ परसेंटेज जो है पंचानवे परसेंट प्लस आपको देखने को मिलता है। तो फर्स्ट मेरिट लिस्ट में तो कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई जाता है, जिनका पंचानवे परसेंट प्लस है वैसे कैंडिडेट का ही उम्मीद रहता है फर्स्ट मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन होने का। बाकी दोस्तों आपका लास्ट तक आपको पता है कि पांच मेरिट लिस्ट इसमें जारी किए जाते हैं, तो लास्ट तक जो मेरिट लिस्ट आएगा उसमें कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पे कुछ स्टेट हो गया, जैसे कि असम हो गया या उड़ीसा हो गया, या इसके अलावा दोस्तों आपका नॉर्थ ईस्ट का जो स्टेट हो गया, यहाँ से अगर आप बिलोंग करते हैं और अगर आपका दोस्तों नंबर सत्तर परसेंट प्लस है तो आपका रिजल्ट होने की उम्मीद रहेगा। असम, उड़ीसा और नॉर्थ ईस्ट वाले जो कैंडिडेट है सत्तर परसेंट प्लस नंबर है तो आपका रिजल्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों बाकी अदर स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं, असम, नॉर्थ ईस्ट और उड़ीसा को छोड़कर, तो आपका कट ऑफ दोस्तों अस्सी परसेंट प्लस ही जाएगा। हालांकि देखिए दोस्तों अस्सी परसेंट एस टी कैटेगरी का ही कट ऑफ जाता है, एस टी हो गया, एस सी हो गया, इन लोगों का। लेकिन बाकी जो कैटेगरी होते हैं उसका कट ऑफ दोस्तों आपका पचासी परसेंट प्लस ही रहेगा, नब्बे परसेंट तक दोस्तों आपका रहता है। तो देखिए दोस्तों सेफ स्कोर की बात करें तो अगर आपका जो है टेंथ क्लास में जो है पचासी परसेंट प्लस मार्क्स है तो आपका रिजल्ट होने की संभावना रहेगा। लेकिन दोस्तों इससे कम है तो शायद ही आपका रिजल्ट हो। हालांकि एसटी कैटेगरी से अगर आप होंगे तो आपका रिजल्ट कम नंबर पर भी हो जाएगा, लेकिन ओबीसी, जनरल, ईडब्ल्यूएस या ईबीसी ये सभी कैटेगरी से होंगे तो दोस्तों आपका मुश्किल है रिजल्ट होना। अगर 85% से कम है तो, इस 85% प्लस है तो रिजल्ट होने की चांस रहेगा। अगर आप सभी बिलोंग करते हैं बिहार हो गया, यूपी हो गया, इन सभी स्टेट से, या पंजाब हो गया, या इसके अलावा हरियाणा हो गया, या इसके अलावा राजस्थान, तो दोस्तों यहाँ पे कट ऑफ तो 90% प्लस ही रहता है। तो कट ऑफ काफ़ी हाई जाते हैं, 85% प्लस नंबर है। और अगर आप असम, उड़ीसा हो गया, नॉर्थ ईस्ट हो गया, वहाँ से बिलोंग करते हैं और 70% प्लस है तो रिजल्ट हो जाएगा। हालांकि दोस्तों फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो आता है उसमें आपका रिजल्ट पंचानवे परसेंट प्लस ही रहता है, तो फर्स्ट मेरिट लिस्ट में कट ऑफ सबसे ज़्यादा हाई रहते हैं, फिफ्थ मेरिट लिस्ट तक थोड़ा कम होता है। तो दोस्तों अगर आपका टेंथ में जो है साठ परसेंट या सत्तर परसेंट नंबर है, इस तरह से है, तो आपका रिजल्ट ना होगा, ये आप ध्यान में रखिएगा, किसी भी मेरिट लिस्ट में ना होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए, और आपका कितना कट ऑफ परसेंटेज है टेंथ में और कौन से स्टेट से है आप कमेंट में बताइएगा दोस्तों। कट ऑफ परसेंटेज आपका क्या है टेंथ में और कौन से स्टेट से है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।